परिचाए बच्चो, पिछली कक्षा परिक्षा में कितनों को 30 में से 10 अंकप्राप्थ हुए थे, वो जड़ा खड़े हो जाएं? कितनों को 10 से 20 के बीच में अंकप्राप्थ हुए थे? और कितनों को 20 से 30 के बीच में अंकप्राप्थ हुए थे? ठीक है अब क्या कोई पता सकता है कि हम इन सभी आकणों को किस प्रकार निरूपित कर सकते हैं सर हम इने सांकिकी का प्रयोग करके निरूपित कर सकते हैं बिल्कुल सही राहुल सांकिकी आकणों के संग्रह, विशलेशन और प्रस्तोती करण का विक्यान है आईए इसके बारे में और सीखें इस पार्ट में आप संग्रहित आंकणों का विशलेशन और निर्वचन करना सीखेंगे उद्धेशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे वर्गी कृत और अवर्गी कृत आंक्णों का माध्धे ज्यात करना कल्पित माध्ध विधी से वर्गी कृत आंक्णों का माध्धे ज्यात करना पग विचलन विधी से वर्गी कृत आंक्णों का माध्धे ज्यात करना वर्गी कृत और अवर्गी कृत आंक्णों का बहुलग ज्यात करना संचई बारंबार्ता बंटन का विशलेशन करना वर्गी कृत आंक्णों का माध्ये आक्णों कार्थ है संख्यात्मक रूपों या तत्यों के समुच्चे के रूप में प्राप्त सूचनाए माध्ये यह संख्याओं का आउसत होती है यदि एक्स एक एक्स दो इत्यादी एक्स एन तक प्रिक्शन हैं जिनकी एफ एक एफ दो इत्यादी एफ एन तक बारंबार्ता है तो आग्णों का माध्य एक्स बार निम्न होगा हम इसे एक्स बार बराबर एफ आई और एक्स आई के गुड़न फलों के योग जहां आई बराबर एक से एन तक बटे एफ आई का योग जहां आई बराबर एक से एन तक है उसके रूप में लिख सकते हैं यदि वर्ग अंतराल दिये हों तो हम वर्ग चिन को निम्न प्रकार ग्याद कर सकते हैं। वर्ग चिन बराबर उपरी वर्ग सीमा जमा निचली वर्ग सीमा बटे दो। प्रतेक वर्ग अंतराल के लिए हम दिये गए सूत्र में वर्ग चिन एक्स आई का प्रियोग करते उधारण प्रथम दस प्राक्रितिक संख्याओं का माध्य ग्याद कीजे हल दिये गए आंक्णे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस है प्रेक्षणों का योग पच्पन के बराबर होगा कुल प्रेक्षण हैं, दस माध्य बराबर होगा कुल प्रेक्षणों का योग यानि ये पाँच दशमलाव पाँच होगा उद्धारण दिये गए आकड़ों का माध्य ग्याद कीजिए हल सबसे पहले हम सूत्र के प्रेयोक से प्रतेक वर्ग अंत्राल के लिए वर्ग चिन ग्याद करेंगे वर्ग चिन बराबर उपरी वर्ग सीमा जमा निचली वर्ग सीमा बटे दो पहले स्थम्भ में हमने वर्ग अंत्राल लिखा है और दूसरे स्थम्भ में हमने संगत वर्ग अंत्राल की बारंबारता लिखी है बारंबारताओं का योग 31 है फिर हम प्रतेक वर्ग अंत्राल के लिए वर्ग चिन लिखते हैं और उन्हें XI से व्यक्त करते हैं तथा इसके बाद FI और XI का गुड़न फल ग्याद करते हैं अंत्तहा हम सूत्र का प्रयोग करके माध्य ग्याद करते हैं X बार बराबर FI और XI के गुड़न फल का योग बटा FI का योग जो बराबर होगा 1095 बटे 31 के जो हल करने पर 35 प्राप्त होगा माध्य ग्याद करने की इस विधी को प्रत्यक्ष विधी कहा जाता है वर्गी करित आंक्रों का माध्य कल्पित माध्य विधी कई बार और का गुड़न फल इतना बड़ा हो जाता है कि परम परागत विधी बहुत समय लेने वाली हो जाती है लंबी गर्णाओं से मुक्ती पाने के लिए हम कल्पित माध्य विधी का चैन करते हैं कल्पित मात्य विधी से मध्धे निकालने का सूथर है कल्पित मात्य जमा ऐफ आई और एक्स I के गुडनफल का योग बटा एफ आई का योग कल्पित मात्य है हम एक्स आई के मान से माध्य की कल्पना करते हैं गड़नाओं से बचने के लिए हम एक अन्य विधी का प्रेयोग करते हैं, जिसे पग विचलन विधी कहते हैं. पग विचलन विधी से माध्धे ग्याद करने का सूत्र है. कल्पित माध्धे जमा एच गुड़न एफ आई और यू आई के गुड़न फल का योग बटा एफ आई का योग. जहां एक कल्पित माध्धे है, हम एकस आई के मान से माध्धी की कल्पना करते हैं. एच वर्ग माप है, यू आई बराबर एकस आई घटा ए बटा एच उधाराण. कल्पित माध्धे विधी और पगविचलन विधी से दिये गए आँकणों का माध्धे ग्याद कीजिए. हल सबसे पहले हम निम्न सूत्र के प्रयोग से प्रतेक वर्ग अंत्राल के लिए वर्ग चिन ग्याद करेंगे. वर्ग चिन बराबर उपरी वर्ग सीमा जमा निचली वर्ग सीमा बटा दू. मानलीचिये कल्पित माध्धे ए बराबर पच्चीज एच बराबर दस. पहले स्थम्भ में हमने वर्ग अंत्राल लिखा है और दूसरे स्थम्भ में हमने संगत वर्ग अंत्राल की बारंबारता लिखी है बारंबारताओं का योग एक तालीस है फिर हमने प्रतेक वर्ग अंध्राल के लिए वर्ग चिन्ह लिखा और उसे XI से व्यक्त किया चौते स्थम्भ में हमने कल्पित माध्य से विचलन D प्राप्त किया पांचवे स्थम्भ में हमने कल्पित माध्य बटा वर्ग माफ से विचलन U ग्यात किया चटवें स्थम्भ में हम F और D का गुड़न फल ग्याद करते हैं, उनका योग घटा चालीस है साथवें स्थम्भ में हम F और U का गुड़न फल ग्याद करते हैं और उनका योग घटा चार है इसके बाद हम कल्पित माध्धिदि के निम्न सूत्र से कल्पित माध्धि गयात करते हैं कल्पित मात्थे जमा एफ आई और एकस आई के गुड़नफल का योग बटा एफ आई का योग पराबर पचीस जमा घटा चालीस बटा एक तालीस पचीस घटा शूने तशमलव नौ आठ और चौबीस तशमलव शूने तो है इसके पश्चात हम पग विचलन विधी के निम्न सूत्र की साहिता से मात्थे क्यात करते हैं कल्पित मात्थे जमा एच गुड़न एफ आई और यू आई के गुड़नफल का योग बटा एफ आई का योग मान रखकर गरना करने पर हमें चौबीस तशमलव शूने दो प्राप्त होगा वर्गी क्रित आंक्रों का पहुलक पहुलक वह संख्या है जो सबसे अधिक बार आती है वर्गी क्रित आंक्रों में बहुलक का मान निम्न सूत्र से ग्यात किया जा सकता है एल जमा एफ एक घटा एफ शूने बटे दो एफ एक घटा एफ शूने घटा एफ दो गुड़ना एच जहां एल बहुलक वर्गी की निम्न यानि निचली सीमा है H. वर्ग अंत्राल की माप ये मानते हुए कि सभी अंत्राल बराबर मापों के हैं F. एक बहुलक वर्ग की बारंबारता है F. शून ने बहुलक वर्ग से ठीक पहले वर्ग की बारंबारता है तथा F2, बहुलक वर्ग के ठीक बात में आने वाले वर्ग की बारंबारता है उदारण दिये गए आकड़ों का बहुलक ग्यात कीजिए हल यहां वर्ग अंतराल में अधिक्तम संखिया 9 है और इस बारंबारता का संगत वर्ग 30 से 40 है अतहा बहुलक वर्ग 30 से 40 का वर्ग है अब बहुलक वर्ग बड़ाबर 30 से 40 बहुलक वर्ग की निम्न सीमा L बड़ाबर 30 वर्ग माप H बड़ाबर 10 है बहुलक वर्ग की बारंबारता F1 बराबर 9 है बहुलक वर्ग से ठीक पहले वर्ग की बारंबारता F0 बराबर 8 है बहुलक वर्ग के ठीक बात में आने वाले वर्ग की बारंबारता F2 बराबर 4 है अब नीचे दिये गए सूत्र में सभी मानों को रख कर तथा गणना करने पर हमें 31.67 बहुलग प्राप्त होता है संचई पारंबार्था संचई पारंबार्था दो प्रकार की होती है एक, कम प्रकार का संचई पारंबार्था बंटन और दो, अधिक प्रकार का संचई प्रकार का पारंबार्था बंटन आईए इसे एक उधारण से समझें वर्गी कृत आंकडे इस प्रकार हैं 6-10 के बीच अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या 2 है 10-20 के बीच अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या 12 है 20-30 के बीच अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या 22 है 30-40 के बीच अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या 8 है 40-50 के बीच अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या 6 है आईए उप्रोक्तो आकड़ों के लिए कम प्रकार का संचई पारंबारता सारणी का निर्माण करें यहां दो चात्रों ने 6-10 के बीच अंक प्राप्त किये हैं इसकार्थ है कि दो चात्रों ने दस से कम अंक प्राप्त किये हैं। बारा चात्रों ने दस से बीस के बीच अंक प्राप्त किये हैं। आताहा चौदा चात्रों ने बीस से कम अंक प्राप्त किये हैं। इसी प्रकार आगे परीकलन करते रहने पर हमें निम्न संचई बारंबारता सारणी प्राप्त होती है। 10 से कम अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या 2 है। 20 से कम अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या 2 जमा 12 बराबर 14 है। 30 से कम अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या 14 जमा 22 बराबर 36 है 40 से कम अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या 36 जमा 8 बराबर 44 है 50 से कम अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या 44 जमा 6 बराबर 50 है उप्रोक्त सारणी को कम प्रकार का संचई बारंबारता सारणी कहते हैं आईए अधिक प्रकार की बारंबारता सारणी का निर्मान करें आईए उप्रोक्त आकड़ों के लिए अधिक प्रकार की संचई बारंबारता परिकलन सारणी निर्मान विधी ग्याद करें इसमें शूने या उससे अधिक अंक प्राप्त चात्रों की संख्या इसकार्थ है कि पचास चात्रों को शूने या उससे अधिक अंक प्राप्त हुए हैं चुंकि दू चात्रों को दस से कम अंक प्राप्त हुए हैं इसलिए 48 चात्रों को 10 या उससे अधिक अंक प्राप्थ हुए हैं। इसी प्रकार आके बढ़ते रहने पर 48 घटा 12 बराबर 36 चात्रों ने 20 या उससे अधिक अंक प्राप्थ किये हैं। इस प्रकार हम अधिक प्रकार बारम बारता बंटन सारणी प्राप्त करते हैं शूने से अधिक अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या पचास है दस से अधिक अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या पचास घटा दो बराबर अर्टालीस है 20 से अधिकंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या 48 घटा 12 बराबर 36 है तीस से अधिक अंक प्राप्त करने वाले चात्रों की संख्या 36 घटा 22 बराबर 14 है। वो प्रोक्त सारणी को अधिक प्रकार का बारम बारता सारणी कहते हैं। वर्गी कृत आंकणों का माध्यक। माध्यक बीच की संख्या होती है। अवर्गी कृत आंकणों का माध्यक। मान लीजिए प्रेक्षणों की संख्या N है। पहले आकणों को आरोही क्रम में वैवस्थित कर लीजिए। अब यदि N विशम है तो N जमा एक बटा दोवां प्रिक्षण माध्यक होगा। वर्गी गृत आंकणों का माध्यक पहले हम माध्यक वर्ग ग्याद करते हैं। इसके लिए सभी वर्गों और N बटा दो की संज़ई बारंबारता ग्याद करेंगे। अब हम उस वर्ग को निर्धारित करते हैं, जिसकी संचाई बारंबार्ता N बटा 2 की बारंबार्ता से अधिक समेप हो। इसे माध्यक वर्ग कहते हैं। माध्यक के परिकलन के लिए निम्न सूत्र का प्रयोग करते हैं। L जमा N बटे 2 घटा C F जोकी F से विभाजित है और H से गुणन होता है। जहां L माध्यक वर्ग की निम्न सीमा है। N प्रिक्षणों की संख्या है। C F माध्यक वर्ग के पहले वाले वर्ग की संचई बारंबारता है। F माध्यक वर्ग की बारंबारता है। H वर्ग माप यानि सभी अंतराल बराबर माप के हैं। माध्य, माध्यक और भहुलक का अंतर संबंध इस प्रकार है। 3 माध्यक पराबर भहुलक जमा 2 माध्य उधराण मान 5, 10, 7, 16, 12, 20 का माध्यक ज्यात कीजे। हल आकणों को आरोहिक्रम 5, 7, 10, 12, 16, 20 में वैवस्थित करें। प्रेक्षणों की संख्या 6 यानि सम है। आताहा N बटा दोवें तथा N जमा एक बटा दोवें प्रेक्षणों का औसत माध्यक होगा। N बटा दोवें प्रेक्षण, 6 बटा दो यानि तीसरा प्रेक्षण बराबर 10 N बटा दो जमा एक वें प्रेक्षण, 6 बटा दो जमा एक यानि चौथा प्रेक्षण बराबर 12 माध्यक बराबर तीसरा प्रेक्षण जमा चौथा प्रेक्षण बटा दो बराबर दस जमा बारा बटा दो जो की ग्यारा प्राप्त होगा उधारण सबसे पहले हम मजदूरों की मजदूरी और संख्या लिखेंगे मजदूरों की कुल संख्या सौ है यहाँ प्रेक्षणों की संख्या सौ है यहाँ सम संख्या है इसलिए माध्यक प्रेक्षण के एन बटा दो वें और एन बटा दो जमा एकवें पत का आसत होगा यह सौ बटा दो और सौ बटा दो जमा एक का आसत है यह पचासवें और इक्यावनवे प्रेक्षण का आसत है इन प्रेक्षणों को प्राप्त करने के लिए आकड़ों को निम्न प्रकार वेवस्थित करें इसमें हमने उन मजदूरों की कुल संख्या लिखी है जो अर्टीस सो, एक्तालीस सो, चवालीस सो, उनजास सो, बावन सो, पचपन सो और छए हजार तक वेतन प्राप्त करते हैं उप्रोक्त प्रकार से वेवस्थित की गई बारंबार्ता को संचाई बारंबार्ता कहते हैं दर्शाई गई सारणी में शिग्रिता से संचाई बारंबार्ता का परीकलन करना बताया गया है अतहा 50 वाँ प्रेक्षण 4400 है और 51 वाँ प्रेक्षण 400 है माध्यक पराबर 4400 जमां 400 बटा 2 माध्यक पराबर 94 बटा 2 माध्यक पराबर 4650 इस कार्थ है कि 50% मस्दूर 4650 रुपई से कम मस्दूरी प्राप्ट करते हैं और बाकी 50% मस्दूर 4650 रुपई से अधिक मस्दूरी प्राप्ट करते हैं उधारन दिये गए आंक्णों का माध्धक ग्याद कीजिए हल प्रतम स्थम्भ में दी गई मस्दूरी लिखे दूसरे स्थम्भ में हम दी गई बारंबार्टा लिखेंगे बारंबार्टा का योग 31 है तीसरे स्थम्भ में हम प्रतेक मस्दूरी के लिए वर्तमान बारंबार्टा में उसके पहले की बारंबार्टा का योग कर संचाई बारंबार्टा ग्याद करते हैं इसके बाद हम माध्यक ग्याद करते हैं माध्यक पराबर 31 जमा एक बटा दोवा यानी 16 प्रेक्षन बराबर 91 रुपए यहां 12 से 23 तक सभी प्रेक्षन रुपए 91 है अता प्रेक्षन 16 91 रुपए है उधारन निमने लिखित वर्की कृत आँक्णों का माध्यक ग्याद कीजिए हल पहले स्तंभ में हमने दिये गए आँक्णे लिखे है दूसरे स्तंभ में हमने दी गई बारंबारता लिखी है तीसरे स्तंभ में हमने संचई बारंबारता लिखी है इसके पश्चात यहां N बटा 2 बराबर 50 बटा 2 बराबर 25 अताहा 20 से 30 माध्यक वर्क है अब L बराबर 20 H बराबर 10 C F बराबर 14 और F बराबर 22 है और फिर हम नीचे दिये गए सूत्र के अनुप्रयोक से माध्धक ग्यात करते हैं L जमा N बटे 2 घटा C F जिसका F से विभाजन और H से गुणन होता है सभी मानों को उप्रोक्त सूत्र में रखकर गर्ना करने पर हमें माध्यक 25 प्राब्थ होता है इस कार्थ है कि 50 प्रतिशत छात्रों को 25 से कमंक प्राब्थ हुए हैं और 50 प्रतिशत छात्रों को 25 से अधिकंक प्राब्थ हुए हैं संचई बारंबार्ता बंटन का आलिखिये निरूपन इसमें हम 36 अक्ष पर वर्ग अंतराल की उपरी सिमाएं अंकित करते हैं और उर्द्वाधर अक्ष पर उसकी संगत संचई बारंबार्ताएं अंकित करते हैं प्राब्थ वक्र कम प्रकार की एक संचई बारंबार्ता वक्र या तोरन कहलाती है यदि हम X अक्षपर वर्ग अंतराल की निचली सीमाएं अंकित करते हैं और उर्द्वाधर अक्षपर उसकी संगत संजई बारंबार्ताएं अंकित करते हैं तो प्राप्त वक्र अधिक प्रकार की एक संजई बारंबार्ता वक्र या तोरण कहलाती है टिपनी हम समान अक्ष पर दोनों आलेखों और उनके प्रतिछेद बिंदु द्वारा माध्धग्यात कर सकते हैं हम प्रतिछेद बिंदु से X अक्ष पर लंब डालते हैं और X अक्ष के जिस बिंदु पर यह लंब गिरता है वही बिंदु माध्यक होता है उधारण दिये गए आकणों का माध्य ग्यात कीजिए ग्यात कीजिए कि कितने चात्रों ने पहली को 12 से कम समय में और 18 से अधिक समय में हल कर दिया और कितने समय तक 28 चात्रों ने पहली को हल कर लिया था हल X बराबर 12 के लिए संचयी बारम बारता वक्र को प्रतिच्छेदित करती एक उर्धवर्धर रेखा खींचिये अब संचयी बारम बारता आक्ष पर मिलने वाली एक रेखा खींचिये प्राप्तमान 15 है 15 चात्रों ने पहली को 12 सिकंड से कम समय में हल कर लिया X बराबर 18 पर रेखा हमें 26 मान प्रदान करती है इसकार्थ है कि 32 घटा 26 बराबर 6 चात्रों ने पहली को हल करने के लिए 18 सिकंड से अधिक समय लिया संजई बारंबारता के मान 28 से वक्र को प्रतिछेत करती रेखा खींचिये अब X अक्ष से मिलाने के लिए बिंदू X बराबर 20 पर एक उर्दवा धर रेखा खींचिये यही वो समय है जिसमें 28 चात्रों ने पहली को हल किया था क्या आप जानते हैं समानिता सांकिकी को गनित की एक शाखा मानने के बज़ाए एक भिन गनित ये विज्ञान माना जाता है सांकिकी से संबंदित आरंबिक लेखन नौवी शताबदी की पुस्तक मनुस्क्रिप्ट ओन डिसाइफरिंग क्रिप्टोग्राफिक मेसेज़स में पाया जाता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं आकणों का माध्धे एक्स बार निम्न है कल्पित मात्य विधी से माध्धे निकालने का सूत्र निम्न है पग विचलन विधी से माध्धे ग्यात करने का सूत्र निम्न है वर्गी कृत आंकडों में बहुलक का मान निम्न सूत्र से ग्याद किया जा सकता है वर्गी कृत आंकडों का माध्यक निम्न प्रकार है माध्य, माध्यक और बहुलक का अंतर संबंध निम्न प्रकार है तीन माध्यक पराबर बहुलक जमा दो माध्य